गोरा और चमकता हुआ चेहरा हर किसी की ख्वाहिश होती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Ranjana, मेरे चैनल पर स्वागत है आपका। आज मैं आपके साथ ऐसा ही एक पैक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे आप अगर यूज़ करेंगे तो आप इसके फ़ायदे, इसके रिज़ल्ट देख के खुद ही चौंक जाएंगे। गजब का इसका रिज़ल्ट आता है, बहुत ही शानदार पैक है ये एलोवेरा का। हम सबको पता है एलोवेरा के कितने सारे बेनिफिट्स हैं। ये डीपली हाइड्रेट करता है हमारे स्किन को। इसके अंदर ढेर सारे विटामिन्स होते हैं, A B C D, anti ageing properties भी होते हैं इसके अंदर। फाइन लाइन को दूर करता है ये हमारे स्किन से, bright करता है स्किन को। कूलिंग एजेंट होते हैं इसमें जो रेडनेस को दूर करता है। तो इस तरह से बहुत सारी बेनिफिट्स हैं जो हमारे स्किन को मिलते हैं एलोवेरा से। मगर आपको एलोवेरा का सही इस्तेमाल कैसे करना है, यहाँ पे मैं आपको वही बताऊँगी। तो इसी एलोवेरा के जेल से मैंने जो आज यहाँ पे पैक बताया है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। फ़र्क आपको खुद दिखेगा कितना ज़्यादा, वो आप मुझे कमेंट में बताएं। तो यहाँ पे है एलोवेरा का प्लांट जो हमारे यहाँ गमले में है। अक्सर हम सब ज़्यादातर लोग अपने घरों में इसे लगाते हैं क्योंकि सबको पता है ये ब्यूटी प्लांट है, मगर इसका यूज़ भी करने का सही तरीका मालूम होना चाहिए। तो इसमें से मैं एक मोटी देख के मैं पत्ती काट लूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग आधा या पूरा पत्ती निकाल लें गमले से। और सबसे ज़्यादा ध्यान देने की बात अभी है, आप देख सकते हैं इसे मैंने रख दिया है बाहर ही किसी ऐसे जगह पे बिल्कुल खड़ा करके, ताकि जो इसमें से जो येलो येलो निकलता है ये निकल जाए। आप देख सकते हैं ये येलो जूस निकलता है, ये हमारे स्किन के लिए सही नहीं है। तो आप अब जब भी आप एलोवेरा का पत्ता यूज़ करें तो ये येलो पार्ट को निकलने दें। आप इस तरह से इसे खड़ा रख दें और ये जो इसमें थोड़ी देर के लिए निकलता है इसे आप पहले निकलने दें, फिर उसके बाद एलोवेरा का जेल निकालें। तो इसे मैंने खड़ा कर दिया है और ये सारों एलो जूस इसके निकलने लगे हैं। अब बनाना शुरू करते हैं हम अपना पैक। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने बहुत ही अच्छे से वॉश करके और किनारे का जो हिस्सा होता है कांटे वाला उसे भी निकाल के ले आया है। और हमें बस अभी इतना ही बड़ा टुकड़ा चाहिए एलोवेरा का पैक बनाने के लिए। तो सबसे पहले आपको इसके बीच से दो भाग कर लेना है ताकि हम इसके अंदर के जेल को निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से जेल भरा हुआ है इसके अंदर और हमने बीच से दो भाग कर दिया है। चाकू से थोड़ा-थोड़ा हल्का हल्का चाकू मार लेंगे ताकि जेल निकालना आसान हो जाए और पूरी तरह से अंदर के सारे पल्प निकल जाए। तो इस तरह से हल्का चाकू मार लीजिए और किसी स्पून के हेल्प से आप इसे निकाल लीजिए जेल को। तो बहुत ही सिंपल है इसे जेल को बाहर निकालना। तो आप इस तरह से हल्के हल्के हाथों से ऊपर ऊपर का सारा जेल निकाल लीजिए। ध्यान रखिए कि वेस्ट ना हो और सारा जेल बाहर आ जाए। तो इस तरह से हमने निकाल लिया है इसे। बहुत ही बेनिफिशियल प्लांट है ये, इसे आप ज़रूर अपने घर में लगाइए अगर नहीं लगाया हो तो। और ये हमारे हेयर के लिए, स्किन के लिए, बॉडी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। आप इसे किसी न किसी यूज़ तरह से यूज़ ज़रूर करें। अगर आपके पास नहीं है प्लांट तो मार्केट वाला जेल भी आप यूज़ कर सकते हैं जो मिलता है बाज़ार में ट्यूब में। तो ये देखिए मैंने सारे जेल निकाल लिए हैं। इसे अब ट्रांसफ़र करना होगा एक दूसरे बाउल में।
तो अब बाकी की चीज़ें हम इसमें मिलाते हैं ताकि ये बने। आप यहाँ पे ध्यान देंगे, आप चाहें तो इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लें ताकि ये अच्छे से वो हो जाए, पिस जाए, लेकिन उससे थोड़ा और पतला हो जाता है। तो मैं यहाँ पे ऐसे ही इसे यूज़ कर रही हूँ। तो ये जेल में हमें मिला लेना है आधा नींबू का रस जो मैंने मिला दिया है, और एक चम्मच यहाँ डालेंगे गुलाब जल। तो ज़्यादा नहीं, बस एक चम्मच गुलाब जल आप डाल लीजिए इसमें। तो ये आधा मेरा चम्मच में आया, आधा डायरेक्ट बाउल में चला गया। तो एक चम्मच मैंने यहाँ पे गुलाब जल डाल दिया है। एक ही चम्मच मैंने इसमें मिलाया है शहद, हनी। हनी भी आपको पता ही है कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे स्किन के लिए। तो इसमें मिला लेंगे हनी। और लास्ट में मैं यहाँ पे मिलाती हूँ हल्दी। हल्दी आपको लेना है दो से तीन चुटकी। हल्दी को मिला के अब आपको इसे बहुत ही अच्छे से फेंटना है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में पीस सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत पतला हो जाता है और मैं थोड़ा आलसी टाइप की हूँ तो मैं पीस नहीं रही हूँ, मैं ऐसे ही हाँ चम्मच से ही फेंट ले रही हूँ। और देखिए एक बीज आ गया है, मैं बीज को बाहर निकाल देती हूँ और इसे खूब अच्छे से फेंट लीजिए ताकि सारे जितने सारे इसमें मैंने इंग्रेडिएंट्स मिलाए हैं सब अच्छे से मिल जाए। तो ये अभी मिला नहीं है, हल्दी अभी अलग ही है, तो मैं इसे और फेंटूँगी थोड़ी देर। और ये देखिए जो छोटे-छोटे टुकड़े दिख रहे हैं एलोवेरा के जेल के, तो आप इसे मैश करिए। अब हमें लगता है इसे हाथों से मिलाना पड़ेगा, तो मैं इसे अपने हाथ से ही मिलाना शुरू कर दिया है। तो हाथ से ही आप इसे अच्छे से फेंट लें ताकि सारी चीज़ें मिल जाएं। तो ये बिल्कुल अच्छे से अब तैयार है, बिल्कुल हमारी स्किन में लगाने के लिए। अब मैं आपको इसे फेस पे अप्लाई करके दिखाती हूँ। पहले आप चेहरे को बहुत ही अच्छे से वॉश कर लें और टॉवल से ड्राई कर लें। फिर इसे इस तरह से उठाकर आप इसे अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगाइए। कोई इसके साथ कंडीशन नहीं है कि आंखों के नीचे नहीं जाना चाहिए, या पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करिए। इस तरह से हाथों में लेके जेल को आप देख सकते हैं, ये जेली फॉर्म में होता है तो थोड़ा सा इसे लगाने में प्रॉब्लम होती है, काफ़ी फिसलता है चेहरे से, तो लेकिन आप इसे बहुत ही अच्छे से अप्लाई करिए। इसमें हनी है, हल्दी है, नींबू है, इस सबसे आपके चेहरे पे एक गजब का रौनक, एक बहुत ही स्मूथ फीलिंग और बिल्कुल ब्राइटनेस धीरे-धीरे करके फेयरनेस वगैरह सब आपको चेंज दिखेगा। और जो डार्क स्पॉट होते हैं हमारे चेहरे पे जो, वो बिल्कुल भी गायब हो जाएंगे। आप इसको ज़रूर करें। जब आपको लगे कि फेस पे पूरी अच्छे से अप्लाई हो चुका है तो इसे आप तीन से चार मिनट के लिए आप इसके मसाज करिए। मसाज करने से सारे जो बेनिफिट्स हैं जेल के, एलोवेरा के और हनी, नींबू, हल्दी, इन सब के बेनिफिट हमारे स्किन एब्जॉर्ब करेगी और उससे आपके चेहरे पे गजब का निखार आएगा, डार्क सेल्स पूरी तरह से निकल जाएंगी, spotless चेहरा हो जाएगा, ब्राइटनेस आएगी आपके फेस पे। तो पाँच मिनट मसाज करने के बाद इसे सूखने दें और फिर उसे चेहरे को वॉश कर लें। तो जब सूख जाए फेस को धो लें और उसके बाद अपने चेहरे पे पहले दिन से असर देखना शुरू कर दें। फ्रेंड्स, इस पैक को यूज़ करें, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। पैक अगर बच भी जाए तो आप इसे फ्रिज में रख लें और नेक्स्ट डे इसे फिर से यूज़ कर लें। फ्रेंड्स, अगर यूज़फुल लगा हो वीडियो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।